सेरियल किलर्स डोकुमेंटरी का ये एप्डिसोड एक हैसेς potent消 Georg के वारे में है जो क्तल करता था मागर-ड alegate की चोड़ हळा पर अपने हर शिकार को मखिली टुकड़ में बांट डैता था और इनके कई। इससे की ब einemकीं साथ और इन परहे को अठा साथ पोलिस थाने तक पहुशने की कोशिश करती मगर ये सीरियल किलर ऐसा होने से पहले ही एक और शिकार के बाड़ी पार्ट को एक और नोट के साथ पुलीस तक उंचा देता और एक बार फिर पुलीस को चलेंज करता कि अगर आप मुझे पकट सके हो तो पकट लो वरना हर दो हटे में आप ल देहना और कई दफ़ा ऐसा भी होता था अगर इस एरिये की पुलीस की नाजर इनके बेजे या थाने के आज पास रखे गए पारसल पर नजर नहीं पड़ती तो ये किसी और पुलीस स्टीशन को फून कर देते और इनहें कह देते थे कि इस पुलीस स्टीशन वालों से कहो इनके थाने के पास मैंने इनके लिए जो पारसल रखा है इसे उठा लें ये संकी सीरियल किलर अपने विटम्स की बाड़ी के हर पार्ट को अलग अलग जगों पर पूरे शेहर में बिखेर देता था ताकि पुलीस इस विटम्स को पहचान नहीं सके क्योंकि ये सीरियल किलर अच्छी तरह जानता था कि जिस दिन इनके किसी भी शिकार की पहचान हुई तो उसी दिन पुलीस इनहें गिरितार करेगी इस संकी इंडियन सीरियल किलर का नाम है चंदरकान जा सिरेल किलर चंदरकांट वेस्ट देहली का रहाईशी है इनकी दो शादियां हुई मगर पहली बीवी ने इनहें एक साल से भी कम अरसे में छोड़ कर चली गए और इनसे तलाग ले लिया वो डेली वेजिस पे काम करने वाला एक मामुली सा मसदूर था मगर ये मामुली सा मसदूर तिहार पुलीस के लिए किसी अंडरवल्ड डाउन से कम साबित नहीं हो रहा था क्योंकि वो अपने हर कतल के साथ इस विक्टम के कुछ बाड़ी पार्ट को एक नोट के साथ तिहार जेल बेचता था सिरियल किलर चंदर कांट जा को पुलीस ने 1998 में एक शंकर नामी शक्स के कतल के जुरूम में गिरतार किया था और ये सिरियल किलर 2002 तक तिहार जेल में केट था मागर नाकाफी सबूतों की बिना पर इसे पुलीस को रहा करना पड़ा जेल से रहा होते ही सिरियल किलर चंदर कांट जान ने शेहर में खुले आम कतलों गारत कर दी और पुलीस इसे पकडने के वास्ते सर्टों कोशिशों के बावजुद नाकाम हो रही थी ये अपने शिकार के साथ पहले दोस्ती करता इनका बरोसा जीता फिर इनहें कोई ना कोई बहाना बना कर कतल कर देता सीरियल किलर चंदर कांट हमेशे इन गरीब मसदूरों को अपना शिकार बनाता था जो दूसरे स्टेट से काम ढूनने के लिए आते थे ये सीरियल किलर पहले इनहें कोई छोटा मोटा काम दिलवाने में इनकी मदद कर दा था और फिर इनहें ये आफर करता था कि अगर वो इनके साथ रहना चाहे तो रह सरें क्योंकि ये सीरियल किलर भी अपनी फैमिली से दूर अकेला रहता था काम और रहाईस दोनों में मदद करने के बाद इन गरीब मसदूरों का बरोसा जीता फिर किसी भी मामूली सी बात का बहाना बनाकर इनका गला दभा कर इनहें कतल कर रहा था और इनके जिसम के हर हिससे को शहर के एक अलग कोने में फैंक देता और एक हिससे को तिहार हो के आस पास पुलीस के लिए फैंक देता था ये शल्सले सेरियल किलर चंदरकान जान तोथोजन सेवन तक जारी रखा और टूथोजन सेवन में एक गतल के शुबह में इन्हें पुलीस ने हिरासत में ले लिया और पुलीस इंट्रोगेशन के दोरान इन्हों ने आपने किये जराइम का एकरार किया और इन्हों ने बताया कि इनके एक दोस्त को इन्हों ने सिर्व इसलिए कतल किया था क्योंकि वो नान वेजिटेरियन था और एक दूसरे दोस्त को इसलिए कतल किया था क्योंकि वो हमेशा औरतों के पीछे बाता रहता था इस तरह इस सेरियल किलर ने अपने हर कतल को अजीब और गरी तरीके से जिस्टिफाइ करने की कोशिश की मगर इंडियन कोर्ट्स ने इनको सजा ए मौत की सजा सुना दी इनकी एपील पर 2016 में इनकी सजा ए मौत को लाइफ इंप्रेजन्मेंट में तबदिल किया गिया और ये आज करती हार जेल में के दे दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना न भूलिएगा थैंक यू